सो हेलो दोस्तों, मैं हूं Lucky Panwar और आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं अपने घर को फिर से एक बार अच्छे से डिस्क्राइब करने की कोशिश करूंगा ताकि लोगों को हेल्प मिले कि वो ऐसा घर बिल्ड कर सकें अपने घर के Dimension वगैरह बताने के लिए। इससे पहले मैंने एक वीडियो डाली थी अपने घर की। सो गाइज, काफ़ी लोगों ने मेरी इस वीडियो को पसंद किया था और उसके ऊपर काफ़ी सारे कमेंट्स किए थे, तो उसके बिहाफ पे मैं एक वीडियो बना रहा हूँ ये वाली, और कोशिश करूँगा कि आपके सारी क्वेरीज जो हैं मैं सोल्व कर सकूँ और आपको अच्छे से बता सकूँ कि घर कितना कहाँ किस चीज़ पर कॉस्ट आई थी, ताकि आप भी एक ऐसा घर बिल्ड कर सकें। आप देख लीजिए बत्तीस से तीस लाख के बीच में ऐसा घर बनाने के लिए मैंने काफ़ी मेहनत की थी, काफ़ी पैसा सेव किया था और एक अच्छा लुक देने की कोशिश करी थी। उसके ऊपर ही मैं एक नेक्स्ट वीडियो बना रहा हूँ जो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। सो गाइज़, ये जो घर है मेरा ये डेढ़ सौ गज के अप्रोक्स है और इसकी जो लेंथ है वो ट्वेंटी फाइव फीट है फ्रंट, एंड जो ब्रेथ है वो फिफ्टी फीट है। तो इस घर को बनाने के लिए मैंने जो रूम्स का साइज़ लिया है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि उसका साइजेस क्या थे और कहाँ मैंने बालकनी कितने फुट की छोड़ी है और कितना कहाँ स्पेस किसको दिया है और कितना खर्च किस चीज़ पे किया है और कितने में मैंने उस काम को करवाया है, क्योंकि लेबर कॉस्ट भी काफ़ी थी। जब मैं मैंने घर बनाना शुरू किया था तो इसमें इस टाइम पे लेबर कॉस्ट और काफ़ी जो सामान थे काफ़ी महंगे थे। शायद आपको थोड़ा सा इससे चीप पड़ सकता है घर बनाना, शायद या एक दो लाख का थोड़ा और फ़ायदा हो जाए, क्योंकि उस टाइम पे काफ़ी कोरोना की वजह से चीज़ें महंगी थी। सो आइए देखते हैं कैसे कैसे बना ये। सो गाइस, जो गेट की जो वैल्यू मैंने आपको बताई थी कि इसकी कॉस्टिंग क्या पड़ी थी, ये मुझे थर्टी फाइव थाउजेंड का पड़ा था, ठीक है। और आइए चलते हैं अंदर का दिखाते हैं। सो गाइस, एक बंदे का कमेंट था कि कैसे बनाते हैं। ये फ्रेम है आयरन का, इसके ऊपर ही शीट लगी हुई है, इसमें ज़्यादा कुछ इस मतलब कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं था इसे बनाना। और बाकी जो ये स्टील की रोड लगी हुई है, इस पर लोक लगा हुआ है, कुछ ज़्यादा इसमें कुछ नहीं था, बीच में एक शीशा लगा दिया था। गेट बनवाया था, ये पच्चीस हज़ार का तो लोहा था इसका, और टेन थाउजेंड की शीट थी, सेवन टू एट हंड्रेड का शीशा था। और जो जिसने ये हमारी रेलिंग लगाई है सारी, उसी ने ही ये स्टील का काम किया था इस पर, जो कि उसकी कॉस्ट भी इंक्लूडेड थी। मैं आपको बताऊंगा कि उसने कितने में पूरा काम किया है। और यहाँ पे जो शीशे हैं, इसकी शीशे की सारी मतलब जितने भी घर में शीशे यूज़ हुए हैं अप्रोक्स नाइन थाउजेंड की आसपास कॉस्टिंग आई थी। तो गाइस, जो मैंने जो इसकी कॉस्टिंग थी, जो साइजेस थे, मैंने दोबारा से मेजरमेंट की थी और सारे रजिस्टर में लिख लिया था, क्योंकि इतनी सारी चीज़ एक साथ याद नहीं कर सकते, बट मैं कोशिश करूँगा कि आपको अच्छे से बता सकूँ। और जैसे कि मैं बताने वाला हूँ कि ये जो यहाँ पे मैंने स्कूटी के लिए जगह छोड़ दी, स्कूटी बाइक के लिए, यहाँ पैरेलल दो चीज़ खड़ी हो सकती हैं, दो टू व्हीकल्स, जिसमें कि ये जो एरिया है फाइव फीट ये चौड़ा है और जिसकी लेंथ है वो करीब करीब बारह फीट है, बारह फीट ऐसे है। और जो हमारा जो कार पार्किंग है, ये मैंने एक बड़ी एक्सयूवी कार के साइज़ से बनवाया है। ये ये करीब करीब सोलह फीट तो लंबा है, क्योंकि कार अच्छे से आ सकती है, और साढ़े ग्यारह फीट चौड़ा है। तो यहाँ पे काफ़ी बड़ी कार आ सकती है, फॉर्चूनर, एक्सयूवी वगैरह, मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी इनमें खड़ी करने में। ये हमारा अंदर एंट्री है एंड यहाँ पे आते हैं सो सो गाइज ये जो मंदिर को छोड़ के ये जो एरिया है वो 12 फीट का है, जो चौक हमने छोड़ा है वो सिर्फ 12 फीट का ही है। और अगर यहाँ स्टेयर्स तक मैं देखूँ तो 16 फीट जगह है यहाँ तक सिर्फ, क्योंकि ये थोड़ा सा और मर्ज हो जाता है तो यहाँ पे हाँ, यहाँ स्टेयर्स से वहाँ तक 16 फीट है और जिसकी चौड़ाई है वो 12 फीट है, ठीक है।
सोलह फुट का लंबा।
और जो हमारा जिसे कह देते हैं कि लिविंग रूम, जो हमारा ड्राइंग रूम होता है उसकी साइज़ है 11 बाई 12 का। सो 11 फीट ऐसे है और 12 फीट ऐसे है। सो इसको मैंने इस तरह से ही मेंटेन किया था ताकि बीच में से एंट्री आ सके और स्पेस काफ़ी कंजेस्टेड महसूस ना हो। सो, आते हैं एक छोटे रूम की तरफ जो हमारा नीचे छोटा रूम है। सो, ये छोटा रूम है हमारा, 10 फीट ब्रेथ है और 13 फीट लेंथ है। एंड अब हम अपने मास्टर बेडरूम की तरफ आते हैं जो कि नीचे फ्लोर पे सबसे बड़ा यही है, ग्राउंड फ्लोर पे। सो, इसकी जो है ये 15 फीट लेंथ है और 11 फीट विड्थ है। और ये लेंटर जो है ये साढ़े ग्यारह फीट पे है, क्योंकि हमने घर उठवाया था चार फीट के अप्रोक्स, तो उसमें काफ़ी हेल्प मिली थी। और उसकी कॉस्टिंग भी अराउंड बाद में बताऊंगा मैं आपको कितना आया था, बट फिलहाल मैं ये कवर कर लेता हूँ।
और डिज़ाइन छः फुट है।
सो, जो इसमें मैंने चौखट यूज़ की है वो आठ फीट की की है, मेरी हाइट छः फीट है और ये आठ फीट की है। तो इसमें कितना भी बड़ा सामान अपने रूम में रख सकते हैं और जाने में कोई दिक्कत भी नहीं होगी, चाहे कितना भी लंबा आदमी हो। और ये कुछ आजकल अच्छा चल रहा है तो आठ फीट अब रहनी चाहिए। पहले लोग छः फीट की रखते थे, साढ़े छः की रखते थे, तो ज़्यादा अच्छी नहीं लगती। सो गाइज रूम्स के मैं Dimension बता चुका हूँ और आइए अब ऊपर चलते हैं। तो गाइज ये जो हमारी आ, सिटिंग रूम है, जिसे हम हॉल भी कह देते हैं अपना, ये साढ़े चौदह फुट तो चौड़ा है, जिसकी विड्थ है साढ़े चौदह फुट, और जिसकी लेंथ है वो करीब करीब पूरे पच्चीस फुट, जैसे फ्रंट था तो उसकी लेंथ ही मानी जाएगी एक तरह से, वैसे तो इसे ब्रेथ ही कह सकते हैं, विड्थ सॉरी। और जो हमारा रूम है, इस रूम की तरफ हम चलते हैं। ये सेम नीचे जैसा ही है, ये ग्यारह फीट चौड़ा है और पंद्रह फीट लेंथ है इसकी। और नीचे की तरह ही इसका बाथरूम भी करीब करीब साढ़े पाँच फीट साढ़े पाँच फीट है इसका बाथरूम। आइए दिखाता हूँ।
नीचे बाथरूम सेम है, ऊपर भी सेम है।
हाँ, नीचे का बाथरूम ऊपर का बाथरूम सेम है। ये साढ़े छः बाई साढ़े पाँच का है। सो बाथरूम अच्छा है, यहाँ पे काफ़ी स्पेस है। सो काफ़ी कोई दिक्कत नहीं, कंजस्टेड नहीं है बिल्कुल भी।
ये अलमारी का ये बारे
और ये हमारा साढ़े छः फीट का है चौड़ाई और इसकी साढ़े पाँच फीट लेंथ है। आइए आपको रसोई दिखाता हूँ। रसोई हमारी साढ़े बारह फीट चौड़ाई है इसकी, साढ़े बारह फीट चौड़ाई और नौ फीट की इसकी गहराई है, इसका मतलब लेंथ साढ़े नौ फीट है। यहाँ पे जो लेंटर की हाइट है वो है दस फीट, क्योंकि ऊपर की मतलब जो है हम लेंटर ज़्यादा बड़ा नहीं रखते, ज़्यादा ऊंचाई पे नहीं रखते। मेरा जो रूम है वो, ये जो रूम है वो साढ़े ग्यारह फीट चौड़ा है और जिसकी लेंथ है वो चौदह फीट है। ये चौदह बाई साढ़े ग्यारह का रूम है, ठीक है, ये चौदह बाई साढ़े ग्यारह का है। और अब हम चलते हैं बाथरूम की तरफ। ये बाथरूम साढ़े नौ बाई पाँच फुट है, साढ़े नौ गहराई है और पाँच फीट इसकी विड्थ है। और अब चलते हैं बालकनी की तरफ। सो जो बालकनी है हमारी वो करीब करीब साढ़े नौ सेम है, क्योंकि इसके पीछे बाथरूम है, और साढ़े नौ ही ऐसे है। जो इसकी लंबाई है वो भी साढ़े नौ ही है और जिसकी विड्थ है वो भी साढ़े नौ ही है, साढ़े नौ बाई साढ़े नौ का है। उसकी बालकनी जो है वहाँ तक के लिए हमने सिर्फ पाँच फीट जगह छोड़ी थी, शायद चार फीट है वो, और बाकी ये इक्कीस फीट की बालकनी है। तो अब जो बात करता हूँ मैं इसकी कॉस्टिंग की, अब तक मैंने आपको इसकी डायमेंशंस बताई थी, जो कि इसकी कॉस्टिंग है काफ़ी लंबी, तो आपका वो वीडियो पोस्ट करके देख सकते हैं, क्योंकि मुझे इसमें काफ़ी टाइम लगा था। तो एक कंसोलिडेटेड तो मैं आपको अमाउंट बता ही चुका हूँ। सो जो मैंने इसका कंसोलिडेटेड अमाउंट बताया था वो तीस से बत्तीस लाख था, जो कि वेरी करता है अब, क्योंकि पहले जो कोविड का टाइम था तो काफ़ी चीज़ें कॉस्टली थी, अब शायद आपको और चीपर पड़ सकता है, शायद थोड़ा सा सही, लेकिन थोड़ा बहुत तो पैसा सेव हो गई। और जो सबसे पहले जब मैंने इस घर के लिए बनने के लिए तैयारी की थी तो एक ठेकेदार थे, जिसे हम कॉन्ट्रैक्ट कह देते हैं, लोकल एरिया में कॉन्ट्रैक्टर होते हैं जो कि हम बना के दे देंगे, उसे हमने साढ़े ग्यारह लाख रुपए में इसका वो कॉन्ट्रैक्ट दे दिया था। बट वो सात आठ लाख रुपए पहुंचने के बाद ही वो रफू चक्कर हो गया था, लेकिन उसने इतना काम कर दिया था, सात आठ लाख का इसका कंस्ट्रक्शन उसने कर दिया था। और उससे पहले जब मैंने घर उठवाया था, सबसे पहले मैंने घर उठवाया था चार फीट, उसकी कॉस्टिंग उसने भी दो लाख बीस हज़ार रुपये ली थी, और जो कि सिर्फ उसका उठाने उठाने का था, जो ईंट ईंट सीमेंट वगैरह जो भी था वो अस्सी हज़ार की कॉस्टिंग पड़ गई थी, क्योंकि नींव भरानी पड़ती है और काफ़ी मजबूती देनी पड़ती है, लोहा वोहा आता है जो सरिये होते हैं। तो जो मैं आता हूँ गेट की तरफ, जो मेन गेट है वो पैंतीस हज़ार का मैंने आपको बताया है जैसे कि, और जो पंद्रह लाख रुपए में पूरा होल स्ट्रक्चर खड़ा हो गया था सीमेंटेड, ओके, जिसे हम लिसी कह देते हैं, लिसी होके तैयार हो गया था पंद्रह लाख रुपए में, जिसके अंदर ये चौखट आती है, विंडो और चौखट, जो लोहे की चौखट थी और विंडो सारी उसमें इंक्लूडेड है, ठीक है, जो कि घर बनने के टाइम पे होती हैं, आपको पता है, उसमें बाद में तो लगवा नहीं सकते, ठीक है। और जो इसकी जो पाइप की फिटिंग हुई थी, वो फिटिंग के जो कॉस्ट थी, जो मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट देते हैं भाई हमारी फिटिंग कर देना, उसके बीस हज़ार रुपये में थी पूरे घर की, जो कि अस्सी हज़ार रुपये का सामान आया था सिर्फ पाइप फिटिंग का, ठीक है। उसके अंदर और कुछ नहीं था, सैनिटरी का जो सामान था वो कुछ भी नहीं था उसके अंदर। और जो उसकी लाइटिंग, मैं लाइटिंग की तरफ आता हूँ, तो जो लाइटिंग थी उसका सामान आया था नब्बे हज़ार का, और लाइटिंग वाले ने तीस हज़ार रुपये कॉन्ट्रैक्ट लिया था कि मैं तीस हज़ार में इसका सारा काम पूरा करके दूंगा। तो ये मुझे करीब एक लाख बीस हज़ार की लाइटिंग पड़ी, एक लाख की पाइप फिटिंग पड़ी। और जो इसकी एसी की फिटिंग है, फाइव एसी थे घर में, और उसकी फिटिंग बीस हज़ार की पड़ी थी, उसमें उसका सारा सामान उसका ही था, और कंपनी से आया था वो बंदा।
और जिसकी एक क्वेश्चन आया था कि ये कौन सा मार्बल है जो हमने यूज़ किया है, ये मकराना मार्बल है जो कि पैंसठ रुपये स्क्वायर फीट पड़ा था। और इसकी करीब करीब मुझे चार हज़ार फीट इस ज़रूरत पड़ी थी क्योंकि तीनों फ्लोर पे है, मतलब फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर और ग्राउंड फ्लोर पे। और ये ढाई लाख का मुझे करीब करीब मार्बल पड़ा था। और इसकी जो मार्बल की लगाई की कॉस्टिंग थी वो काफ़ी अजीब थी, लेकिन चलो ठीक है, एक लाख दस हज़ार रुपये थी मार्बल की कॉस्टिंग जो लगाने की थी। उसके अंदर टाइल्स भी इंक्लूडेड थी, जो जो एक लाख दस हज़ार रुपये जो टाइल टाइल और पत्थर लगाने के दोनों के लिए थे, है ना। और ढाई लाख का हमारा पत्थर पड़ गया था। और जो हमारी टाइल्स थी वो दिल्ली से भी आई थी, कोई मेरठ से भी आई थी, सबके अलग अलग प्राइसेस थे क्योंकि किचन की टाइल्स अलग थी और बाथरूम की अलग थी, जो हमारी फ्रंट वेंटिलेशन की उनकी टाइल अलग थी। अप्रोक्स मुझे वो करीब करीब सत्तर हज़ार की पड़ी थी। और जो ये हमारी रीलिंग लगी हुई है, जितनी भी हमारी रीलिंग है बीच में जीने की रीलिंग हो, स्टेयर्स की हो, चाहे फ्रंट की हो, ये हमने एक लाख चौदह हज़ार का इसका कॉन्टैक्ट दे दिया था। वो सब कुछ उसका ही था, इसमें हमारा कुछ नहीं था। और जो उसने गेट पे जो स्टील लगाया वो भी उसके अंदर इंक्लूडेड था, एक लाख चौदह हज़ार के अंदर। और अब चलते हैं जो हमारा गेट और चौखट है, ठीक है, जो हमारे लकड़ी के गेट हैं। और कुछ जो चौखट थी हमारे पुराने घर की थी, उसमें चार रूम बचे हुए थे, तो उनकी हमने निकाल के उसमें नहीं लगवा दी थी और जहाँ भी यूज़ हो सकती थी हमने नीचे की वो लगवा दी थी। तो हमें ये अप्रोक्स नब्बे से पचानवे हज़ार रुपये के गेट और चौखट पड़े थे, ninety two ninety five thousand की। और मिरर मैं आपको बता ही चुका हूँ नौ हज़ार रुपये के थे। जो डोर लॉक थे वो पच्चीस हज़ार के आए थे। इसमें मैंने एक डोर लॉक जो है सिलेंडर वाले हैं, इसमें सिलेंडर वाले मतलब इसमें एक तरफ की यूज़ हो जाती है और एक तरफ से हम अंदर से इसे बिना की के खोल सकते हैं, ठीक है। और <clears throat> जो अब मैं आता हूँ लकड़ी के काम पे, जो मेरे पूरे घर में लकड़ी का काम हो रखा है वो एक लाख दस हज़ार रुपये में जो करने वाला था वो ले गया था, इसका पूरा कॉन्ट्रैक्ट था। और ये पर स्क्वायर फीट में नपती है, जिसके अंदर
लकड़ी कहाँ का लगी थी?
ठीक है, जैसे कि टीवी यूनिट हो गया हमारा, जैसे कि हमारी रसोई हो गई, और आ, हमने पैनलिंग कराई थी काफ़ी सारी और थोड़े बहुत डिज़ाइन से जो दीवार पे बनवाए थे, और मेरी पूरी जो पच्चीस हज़ार की दीवार है वो भी कुछ उसमें इंक्लूडेड है। डेढ़ लाख की पूरी लकड़ी आई थी और एक लाख दस हज़ार उसने लेता, तो दो लाख साठ हज़ार के करीब करीब मुझे लकड़ी का काम पूरा फिनिश हो गया था। सिर्फ डिज़ाइंस वगैरह, ये चौखट के मैंने नब्बे से पचानवे हज़ार रुपये अलग बताए, चौखट और जो गेट है हमारे। और शीशे की जो लगने की थी, क्योंकि हम शीशा ले आते हैं, मैंने बताया नौ हज़ार का शीशा आ गया था, बट जो लगने की कॉस्टिंग है वो भी एक लाख दस हज़ार में ही है, जो कि लकड़ी वाले ने ली थी। अब आते हैं, और वैसे अगर आप काम कराना चाहते हैं रसोई में तो दो सौ बीस रुपये स्क्वायर फीट नॉर्मल रेट चल रहा है, और ये हाई रेट ही है, इससे ज़्यादा रेट किसी को मत देना, क्योंकि ये एक दो सौ बीस ही काफ़ी है और दो सौ भी मिल सकता है अब तो। और मैंने जिसमें वॉलपेपर की यूज़ किए थे वो टेन थाउजेंड के अप्रोक्स आए थे लगाने सहित, दो सौ रुपये शीट लगाते हैं वो पर शीट दो सौ रुपये। और जो मेरा वॉलपेपर था सत्रह सौ रुपये के आसपास एक रोल था उसका, जो कि पचास फीट का होता है। और जिसका पेंट की बात करूँ, पेंट का कॉन्ट्रैक्ट मैंने पचास हज़ार रुपये में दे दिया था, जो कि काफ़ी सस्ता पड़ा था, मुझे पता नहीं क्यों कैसे, लेकिन हाँ मौका लग गया। काफ़ी अच्छा पेंट किया था उस बंदे ने, बाद में भी वो फिनिशिंग देने आया था इस घर को। तो पचास हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट था, नब्बे हज़ार रुपये का पेंट आया का सामान आया था।
और यही था इसमें जो खर्चा था, आप जोड़ लीजिएगा जितना भी बैठे, और ये करीब तीस बत्तीस के आसपास ही बैठेगा और इससे ज़्यादा नहीं बैठेगा। और जो भी मुझे खर्चा आया था थोड़ा सा कम ही पड़ेगा आपको, क्योंकि उस टाइम पे आपको बताया जैसे कोरोना चल रहा था। तो गाइज ये जो रसोई है ये दो सौ बीस रुपये स्क्वायर फीट बनती है, बट मैंने दो सौ में अरेंज कर लिया था इसको। और इसकी मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो लकड़ी आई थी वो डेढ़ लाख की आई थी और उसने एक लाख दस हज़ार रुपये अपनी लगाई ली थी। वो पूरे घर की जो भी उसमें फ्रेम वर्क था, ये ये है, उसमें चाहे पैनलिंग है चाहे वो रसोई बनाई है, वो एक लाख दस में कवर हो गया था। और जैसी दीवार है इसकी कॉस्टिंग ही अराउंड पच्चीस हज़ार पड़ गई थी। मैंने सेपरेटली अगर जोड़ा था। आप इसको स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह आप वॉलपेपर भी लगा सकते हैं। मुझे थोड़ा सा इतना खर्चा करके ठीक नहीं लगा इस पर, रिग्रेट है मुझे इस चीज़ का कि मैंने इस पर पच्चीस हज़ार रुपये खोए। मैं एक वॉलपेपर भी लगा सकता था सिंपल, वो भी सेम लुक देता, काफ़ी शायद इससे भी अच्छी देता। ठीक है, कोई बात नहीं। और ये टाइल्स मैं दिल्ली से लाया था तो इसकी कॉस्टिंग थोड़ी सी ज़्यादा पड़ी थी, ये थोड़े रॉयल लुक दे रही थी। और ये सत्तर पिछहत्तर रुपये स्क्वायर फीट थी, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, बट ये काफ़ी महंगी आई थी। और ये टाइल्स हैं, ये साढ़े चार सौ फीट टाइल्स लाया था मैंने, पूरी साढ़े चार सौ फीट टाइल आई थी और इनका रेट पैंतालीस रुपये था। और ये मैंने मेरठ से ही ली थी, जैन नगर से। और जितना भी लकड़ी का काम है पूरा डेढ़ लाख से ऊपर का नहीं था, जितनी भी लकड़ी आई है डेढ़ की ही आई है। उसके अंदर जितने भी मतलब जो भी वो यूज़ करते हैं सामान, उनकी फेविकोल वगैरह भी काफ़ी, वो तो फेविकोल भी पंद्रह हज़ार के आसपास की आ गई थी। जो जो मैंने आपको बताया कि एक लाख चौदह हज़ार में मैंने रेलिंग का ठेका दिया था, जो कि कॉन्ट्रैक्ट कह देते हैं, चलो ठेका कह देते हैं, वो सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है। और शीट हो गई, शीशा हो गया, उनकी स्टील वर्क हो गया, और उसने पूरा छः दिन में पूरा काम करके दे दिया था ये हमें। जैसे कि मैंने आपको रसोई का प्राइस बताया, मैं आपको इंडिविजुअल प्राइस भी बता देता हूँ, क्योंकि कोई भी पूरा एग्जैक्ट काम नहीं कराएगा, मुझे पता है, कभी सब अपने अपने बजट से चलते हैं। तो इसकी टीवी यूनिट की कॉस्टिंग पंद्रह हज़ार रुपये थी, और जिस मंदिर की कॉस्टिंग भी अप्रोक्स फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड थी। सो गाइज ये जो मैंने फोर सीलिंग थी इसका भी कॉन्टैक्ट दिया था एक बंदे को, डिज़ाइंस मेरे थे बट उसने जो कॉस्टिंग ली थी वो एक लाख दस हज़ार रुपये थी। इसके अंदर इसका पेंट और लाइटिंग इंक्लूड नहीं है, वो लाइटिंग का मैं आपको चार्जेस बता चुका हूँ कि मुझे लाइटिंग का सामान कितने का पड़ा था। और जो फोर सीलिंग है काफ़ी अच्छी थी और जितनी मैं कोशिश कर सकता था उतनी अच्छी बनाने की कोशिश की है। और गेट के डिज़ाइन भी मैंने खुद ही दिए थे। आ, अभी थोड़ा सा सामान हम ला चुके हैं, बेड वगैरह कुछ सामान रह रहे हैं अभी, और सब यही था। और इस जो मैंने लकड़ी का काम करा है सारा उसी पैसे में इंक्लूडेड है, कुछ अलग नहीं है। और अगर आप किसी का नंबर लेना चाहते हैं, किसी लकड़ी वाले का या फिर किसी पेंट वाले का या कुछ भी, मतलब जैसे भी मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ मैं करने के लिए तैयार हूँ। और आप मुझसे कमेंट में बात कर सकते हैं, मैं आपको अपना इंस्टाग्राम लिंक भी दे दूंगा, आप वहाँ पे मुझे मैसेज कर के पूछ सकते हैं। मेरे घर में जो है चार सिर्फ चार बाथरूम है, एक यहाँ पे है, एक पीछे है, एक नीचे है, एक ऊपर है। जो ऊपर बाथरूम सर्वेंट का, ये मेरा पर्सनल है और पीछे एक रूम के साथ अटैच है, और एक नीचे है जो कि दोनों रूम के साथ अटैच है।
और इनकी जो कॉस्टिंग अराउंड सैनिटरी का सामान भी एक लाख बीस हज़ार के आसपास आया था, जिसमें कि मैंने जैगवार की तरफ ना जाके सेरा की तरफ गया। सेरा भी काफ़ी अच्छी कंपनी है, सारे ही सेल सारे ही सेरा के हैं और सामान जो इनकी टैप वगैरह है, जो पोर्ट है, सब कुछ सेरा का है और काफ़ी अच्छी कंपनी है। जैगवार थोड़ा कॉस्टली पड़ रहा था मुझे और इनकी जो चीज़ें हैं वो काफ़ी दिनों तक चलती है और हर चीज़ की पाँच से सात साल की गारंटी है। और जो मैंने आपको बताया सत्रह सौ रुपये का रोल, मैं एक, एक रोल सत्रह सौ रुपये का लाया था, वो ही यही वॉलपेपर है। और मुझे इस रूम में और नीचे वाले रूम में करीब नौ हज़ार का पड़ा था लगाने सही। यही था दोस्तों, अगर कोई और सवाल हो तो आप मुझे बताइएगा, मैं आपके साथ ऐसे ही घर की वीडियो शेयर करता रहूँगा। और भी मेरे पास काफ़ी घर है मेरे दोस्तों के जिन्होंने, मतलब मैं खुद एक्सपीरियंस कर चुका हूँ उन्हें कि वो कि-, कितने की कॉस्टिंग पड़ी होगी, क्योंकि मैं बनाने के बाद आदमी पता ही चल जाता है कि कितना घर कितने में बनेगा। सो कोई भी अच्छा सा घर होगा तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा और मुझसे साथ, मेरे साथ जुड़े रहिए और आपके साथ मैं अच्छी अच्छी वीडियो शेयर करूँगा। और thank you for that support that you created and दो हज़ार सब्सक्राइबर के पार जा चुका हूँ मैं, सो मुझे बड़ी खुशी है उस चीज़ की। So guys keep supporting me and thank you.